नमस्कार दोस्तों, prostate cancer आदमियों का सबसे कॉमन कैंसर है और हर साल हज़ारों लाखों लोगों की prostate cancer से डेथ होती है। जब मेरे पास पेशेंट्स prostate cancer के आते हैं, वो लोग डरे होते हैं और उनका पहला क्वेश्चन यही होता है, सर हमारे को कैंसर हो गया है, अब हमारी आगे की कितनी लाइफ बची है, क्या हम prostate cancer से बच पाएंगे? मैं doctor Ashish Sabharwal, prostate cancer specialist और robotic surgeon, New Delhi India से बोल रहा हूँ। इस वीडियो में मैं आपको prostate cancer के सर्वाइवल रेट्स के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन दूंगा। देखिए, अमेरिकन कैंसर सोसाइटी के अकॉर्डिंगली अगर आपका कैंसर लोकलाइज्ड होए, ठीक टाइम पे डायग्नोसिस होए और उसका ठीक ट्रीटमेंट चले, तो फिर पहले पाँच साल में 99% लोग ज़िंदा रहते हैं, पहले 10 साल में 98% लोग ज़िंदा रहते हैं और 15 साल के बाद भी 94% लोग नॉर्मल लाइफ जी रहे होते हैं। तो prostate cancer का survival rate काफ़ी हाई है अगर वो ठीक स्टेज पर डायग्नोस होए और उसका ठीक ट्रीटमेंट चले।
Thank you. God bless you, doctor. Thank you. I'm free.
And we show you there.
<laughs>
You go and display it.
Thank you.
Kebe no.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank
Prostate cancer आदमियों में second leading cause of death है, मतलब कि बहुत सारे पेशेंट्स की डेथ भी हो जाती है इससे। और वो क्यों होती है? पहली बात, कई लोग prostate cancer की पीएसए स्क्रीनिंग ही नहीं कराते, तो उनका डायग्नोसिस ही स्टेज पे होता है कि कैंसर ऑलरेडी अग्रेसिव हो चुका है और उस टाइम ट्रीटमेंट नहीं हो सकता, तो इसलिए डेथ हो जाती है। दूसरी बात, कई लोगों का कैंसर इतना अग्रेसिव होता है कि हम कोई भी ट्रीटमेंट करें उसके बाद भी वो रिस्पॉन्ड नहीं करते और कैंसर बढ़ने लगता है। ये चीज़ उनके जेनेटिक्स में होती है, उनकी जीन ही ऐसी होती है कि कैंसर बहुत अग्रेसिव होता है। तो अपना सर्वाइवल जानने के लिए सबसे पहले तो आप अपना prostate cancer का टेस्ट कराइए, उसका डायग्नोसिस कराइए, उसकी स्टेजिंग पता कराइए, एग्जैक्टली समझिए आपका कैंसर कौन सी स्टेज में है, तभी पता चलेगा कि वो एक लोकलाइज्ड कैंसर है कि एडवांस कैंसर है, क्या वो ट्रीट हो सकता है कि नहीं हो सकता। एक लोकलाइज्ड कैंसर जो ठीक टाइम पे डायग्नोसिस होए और उसका ठीक ट्रीटमेंट होए, बहुत अच्छा prognosis है, उसका फुल क्योर हो सकता है और आगे जाके कोई प्रॉब्लम नहीं होती। तो अगर आपको भी prostate cancer डायग्नोस हुआ है और उसकी स्टेजिंग या और किसी क्वेश्चंस के बारे में आप मेरे से सेकंड ओपिनियन लेना चाहते हैं तो आप मेरे को ईमेल कर सकते हैं या व्हाट्सएप कर सकते हैं। मेरा ईमेल एड्रेस और व्हाट्सएप नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। धन्यवाद।